हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Shikha lifestyle. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ किचन के कुछ न्यू टिप्स एंड हैक्स जो कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट टिप है नींबू को लेकर। नींबू तो बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, लेकिन क्या करते हैं ना, नींबू को काट कर इसका रस निचोड़ कर और इसका जो छिलका रहता है ना, इसे फेंक देते हैं। कुछ लोग इसे यूज़ करते भी हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इसे फेंक भी देते हैं। लेकिन आज मैं आपको इस नींबू के जो छिलके हैं ना, इसे बहुत सारे टिप्स बताने वाली हूँ, आपके बहुत ही काम आने वाला है। तो सबसे पहला जो टिप है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको क्या करना है, सारे नींबू ले लेने हैं, मतलब जितना भी आपने नींबू को निचोड़ा है ना, वो वाला छिलका ले लीजिए इस तरीके से और इसे पीछे की तरफ इस तरीके से पलट दीजिए। और इसे आपको क्या करना है, अपने हाथों पे लगाना है। हाथों पे लगाने से आपको क्या फ़ायदा होगा, अगर आप हाउस वाइफ हैं तो आप तो रोज़ काम करती ही होंगी, तो इससे क्या होता है ना, हाथ जो होते हैं ना बहुत ही कड़क हो जाते हैं। इससे क्या होगा ना, नींबू अगर आप हाथों में लगाइएगा तो आपके जो हाथ है ना बहुत ही सॉफ्ट और नरम रहेंगे। और दूसरा टिप क्या है, अगर आपकी नाखून में गंदगी रहती है, काला कालापन आ जाता है, तो इस तरीके से अगर आप नींबू को लगाइएगा इसके छिलके को, तो इससे आपका नाखून भी साफ रहेगा। और तीसरा टिप भी मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप गोल्ड की रिंग पहनते हो हाथों में, तो इस तरीके से आप कोई भी गोल्ड का कोई भी चीज़ को आप नींबू के छिलके से क्लीन कीजिएगा तो बहुत ही ईजिली क्लीन हो जाएगा। और नेक्स्ट जो टिप है नींबू के छिलके को लेकर, वो मैं आपको बताती हूँ। इससे आप क्या कर सकते हो, कोई भी मतलब कि जैसे कि आप सब्जी बनाते हो या फिर खाते हो, हल्दी छूते हो या फिर मसाला लेते हो ना, तो आप नींबू अगर हाथों में लगाइएगा तो बहुत ही जल्दी उसका जो दाग है वो हट जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक हाथों में नींबू लगाया है और दूसरे हाथ में नहीं लगाया है, तो इसे मैं पहले अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे अच्छे से धो ली और जो रिंग मैं पहनी हूँ उसे भी धो ली हूँ अच्छे से। तो हाथ धोने के बाद तो रिंग भी धुला ही जाएगा। तो, तो उसके बाद फिर मैं हाथों को अच्छे से पोंछ ली। तो ये देखिए जो हमने गोल्ड का रिंग पहना है वो भी बहुत ही अच्छे से क्लीन हो गया। और हाथ में जो जहाँ पे हमारी उंगली रहती है ना, जहाँ पे हम मोड़ते हैं वहाँ पे भी कालापन आ जाता है ना, तो वो भी बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये वाला जो हाथ है ना, इसमें हमने हल्दी यूज़ किया था, तो यहाँ पर देखिए ये पीलापन लग रहा है इस हाथ में, और ये वाला देखिए पूरा वाइट लग रहा है। तो आप नींबू से बहुत सारे काम कर सकते हो इसके छिलके से। तो उम्मीद करती हूँ ये वाली टिप आपके लिए हेल्पफुल रही हो। नेक्स्ट टिप है मेरा ब्रश को लेकर। ब्रश तो हम सभी घर में यूज़ करते हैं, छोटे बच्चे या फिर बड़े कोई भी हो, सभी रोज़ ब्रश यूज़ करते हैं। लेकिन क्या करते हैं, ब्रश को हम क्या करते हैं, डायरेक्टली पानी से पहले धोते हैं, फिर हम इस पर पेस्ट लगाकर इसे यूज़ कर लेते हैं। उसके बाद फिर दोबारा से इसे धोकर हम रख देते हैं ताकि इसे हम बाद में यूज़ करें। लेकिन इससे क्या होता है ना, इसका जो बैक्टीरिया होता है वो इसी में रह जाता है और ये अच्छे से क्लीन नहीं होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हो कि इसमें बिल्कुल भी बैक्टीरिया ना रहे तो आपको ना महीने में एक बार या दो बार तो ये काम ज़रूर ही करना है। तो मैं आपको बताती हूँ कि क्या करना है। सबसे पहले आप जितने भी मेंबर आपके घर में हो सभी के ब्रश ले लीजिए। उसके बाद आप थोड़ा सा हल्का नॉर्मल गर्म पानी कर लीजिए, कढ़ाई में या फिर पैन में, जिसमें भी आपको गर्म करने कर लीजिए। और उसके बाद आप क्या कीजिए, नींबू जो आपने निचोड़ कर रखा है वो छिलका इसमें डाल दीजिए। इसको डाल दीजिएगा, फिर आप गैस को ऑन करके थोड़ा देर इस नींबू के छिलकों को भी अच्छे से खौला लीजिएगा। और जब ये हल्का सा पानी नॉर्मल हो जाए तो आप क्या कीजिए, सारे ब्रश को इसमें इस तरीके से डाल दीजिए और इसे लगभग 10 से 15 मिनट तक इसी पानी में रहने दीजिएगा। नींबू और गर्म पानी में रखने से क्या होगा कि ब्रश में जो भी बैक्टीरियाज रहते हैं ना वो सारे निकल जाएंगे। उसके बाद आप ब्रश को अच्छे पानी से धोकर दोबारा से यूज़ कर सकते हो लगभग 10 से 15 दिन तक। उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा हैक आपके लिए यूजफुल रहा हो। तो अब चलते हैं अगले टिप की तरफ। अगला टिप है मेरा परवल को लेकर। परवल अक्सर हम सभी के घरों में आते ही रहते हैं, लेकिन क्या होता है ना, इसे बनाने में भी बहुत टाइम लगता है, क्योंकि इसे छीलना, फिर काटना, फिर धोना, फिर बनाना, इसके लिए टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। और दूसरा क्या टेंशन रहता है, एक से दो दिन होते होते ये परवल पकने लगता है। तो आज मैं आपको एक टिप बताने वाली हूँ जिससे कि आप फटाफट से सब्जी को बना भी लीजिएगा या फिर भुजिया। और दूसरा क्या है कि परवल पकेगा भी नहीं जल्दी। तो आपको क्या करना है, सारे परवल जो भी आपके पास परवल हो, आधा किलो एक किलो जितना, सारे परवल को सबसे पहले तो आप छील लीजिए। अगर आप कल बनाने वाले हो तो आप इसे एक दिन पहले ही छील लीजिए इस तरीके से। और उसके बाद आपको क्या करना है, छीलने के बाद जो ऊपर का पार्ट होता है ना, ऊपर का भाग और नीचे का ये वाला डंटी वाला पार्ट, उसे हम काट लेंगे दोनों साइड से इस तरीके से। तो ये देखिए मैं दोनों साइड से काट ली हूँ और परवल को भी मैं अच्छे से छील ली। इस तरीके से सारे परवल को आपको काट कर छील लेने हैं और इसे आपको अभी काटना नहीं है। जब भी आप मतलब कि बनाने वाले हो सब्जी या फिर भुजिया जो भी, तो आप दोबारा से इसे बहुत ही कम टाइम में यूज कर सकते हो। आपको छीलने का भी झंझट नहीं रहेगा और परवल जो है जल्दी पकेगा भी नहीं। बस आपको क्या करना है, इसे धोना है और इस तरीके से काट लीजिए परवल का भुजिया या फिर सब्जी, और आप आराम से इजीली फटाफट से सब्जी या फिर भुजिया बना लीजिए। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। तो ये था आज का टिप्स एंड हैक्स। उम्मीद करती हूँ सारे टिप्स एंड हैक्स आपके लिए यूजफुल रहा हो। तो कौन सा आपको सबसे ज़्यादा यूजफुल लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.